वेलेंटिस, यहाँ कैंसर को मात देने में पूर्णतः सक्षम रेजिडेंट टोमोथेरेपी मशीन से इलाज किया जाता है। टोमोथेरेपी कैंसर रोगियों के लिए किसी वरदान से कम नहीं। कैंसर मरीजों के लिए समर्पित उत्तरी भारत का एकमात्र hospital Valentis, Mawana road, Mussoorie, Meerut.
पुरुष पुलिसकर्मियों का महिलाओं पर वार, मारपिटाई की लाइव वीडियो आई सामने। दरअसल मामला मेरठ के थाना मेडिकल क्षेत्र का है। 31 दिसंबर की रात न्यू ईयर के सेलिब्रेशन के दौरान डीजे बजाने पर गुस्साई पुलिस ने महिलाओं पर जमकर वार किया। विवाद में जमकर लाठी डंडे और पत्थरबाजी हुई। साथ ही तस्वीरों में दिख रही महिला ने पुलिस पर मारपिटाई करने का आरोप लगाया है। महिला का कहना है कि उसके सर पर लगी तमाम चोटें पुलिस की दी हुई हैं। महिला ने बताया वो 31 दिसंबर की रात डीजे बजाकर न्यू ईयर सेलिब्रेशन कर रहे थे। उसी दौरान पुलिस की कई गाड़ियां आती हैं और उनमें एक भी महिला पुलिसकर्मी नहीं थी। तमाम पुरुष पुलिसकर्मियों ने महिलाओं पर जमकर लाठी डंडे बरसाए। बिना एफआईआर, बिना तहरीर, बिना वारंट के पुरुष पुलिसकर्मियों ने आकर महिलाओं के साथ मारपिटाई की। लेकिन वहीं इस मामले में एसपी सिटी पीयूष सिंह का कहना है पुलिस की ओर से ऐसी कोई भी मारपिटाई नहीं की गई है। महिला के सर पर लगी तमाम चोटें किसी और विवाद की हो सकती हैं। साथ ही कहा कि 31 दिसंबर की रात को मेडिकल कॉलेज के पीछे बने क्वार्टर में रात 11:30 बजे डीजे बजाने को लेकर दो पक्षों में जमकर विवाद हुआ था। विवाद में जमकर लाठी डंडे और पत्थरबाजी हुई थी। ये तस्वीरें उसी दौरान की हैं। पुलिस की ओर से ऐसी कोई भी मारपिटाई नहीं की गई है। देखिए पीड़िता ने इस मामले में क्या कहा।
मैं शिवानी, मेडिकल कॉलेज निवासी। कल 31 की नाइट थी। हम लोग रात 11 11:15 बजे के आसपास अपने घर के बाहर खड़े हुए थे। हम सेलिब्रेट कर रहे थे वही न्यू ईयर का, सब लोग करते हैं जिस तरीके से। तो डीजे भी चल रहा था पड़ोस में ही। हम लोग खड़े हुए थे, हमारे घर ना डीजे था ना कुछ। 11 11:30 बजे के बाद पुलिस की गाड़ियाँ आती हैं, चार आते, उन्होंने अचानक से हमारे ऊपर लाठी चार्ज करना चालू कर दिया, जिसमें एक भी महिला पुलिसकर्मी नहीं थी, सारे पुरुष पुलिसकर्मी थे। और उन्होंने ये ना ये देखा कि बच्चा है, ना ये देखा कोई बड़ा है, महिला जितनी भी थी सब पे बजाया। मेरा सर फट गया है पूरा, यहाँ से यहाँ तक मेरा सर पूरा फटा हुआ है, इसमें टाँके लगे हुए हैं। और ये ब्लड, ये फट गया मेरा, ये यहाँ पे मेरी छाती में भी, यहाँ पे चेस्ट में भी लगी हुई है चोट। ये मेरा हाथ भी सूजा हुआ है, पैर में भी फ्रैक्चर है मेरे, ये रहा, पैर में भी फ्रैक्चर आया मेरे। तो आप बताइए मुझे इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? कौन से कानून में लिखा है कि पुरुष पुलिसकर्मी किसी भी लेडीज पे, किसी भी लड़की पे हाथ उठाए? हक तो लेडीज का भी नहीं है, पर पुरुष का क्या हक है? जस्टिस चाहिए मुझे।
I hope so that.
SP city Piyush Singh ने इस बारे में यह जानकारी दी।
सर, एक वीडियो वायरल हो रहा है, पुलिस मार रही है, सीधा आरोप है पुलिस पर कि मारपीट की गई, वजह क्या थी?
देखिए, जो वीडियो वायरल हो रहा है इसके संबंध में बताना है कि दिनांक 31 दिसंबर की रात में 11:30 बजे के लगभग थाना मेडिकल क्षेत्र अंतर्गत मेडिकल कॉलेज के पीछे बने 64 क्वार्टर धोबी घाट के पास दो पक्षों में दीपक पारचा और नन्नू के बीच में डीजे बजाने को लेकर आपस में मारपीट और पथराव की सूचना प्राप्त हुई थी। इस सूचना पर स्थानीय पुलिस और पीआरवी मौके पर पहुंची थी। पुलिस के द्वारा इनको दोनों पक्षों को अलग करने का प्रयास किया गया। इसी दौरान किसी पक्ष के द्वारा पुलिस की गाड़ी पर एक पत्थर फेंक दिया गया था, जिसमें एक पीआरवी का शीशा थोड़ा डैमेज हुआ था। इसके बाद पुलिस के द्वारा हल्का बल प्रयोग करके दोनों पक्षों को वहां से हटाया गया था। इस संबंध में पुलिस की तहरीर पर पुलिस की तरफ से दोनों पक्षों के कुछ लोगों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया है। पुलिस के द्वारा किसी भी महिला या पुरुष के सिर पर प्रहार करके चोट नहीं पहुंचाई गई है। ये हो सकता है वहाँ पहले से आपस में हुए पथराव के कारण कोई चोट लगी हो या किसी अन्य कारण से।
अभी के लिए इतना ही। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और Firstbytetv को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
डॉक्टर शलभ बंसल, रेडियोलॉजिस्ट, जो 20 वर्षों से हेल्थ केयर में एक सुप्रसिद्ध नाम है, जिन्हें देश व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनुभव प्राप्त है और अपने इसी अनुभव और एक्सपर्टीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आए हैं एक state of the art diagnostic centre. बड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन्न अत्यधिक शोर से होने वाली दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रोफोबिया व एंजाइटी को ध्यान में रखते हुए हमने एक hi tech audio visual MRI system लगाया है। Tesla imaging and diagnostic centre.